एप हैलो फ्रेंट्ज वेलकम तू आवर चैनल आकाचिन की ट्रिक्वी मैश इस लेक्चर में हमगे डिसकस करेंगे वॉल्यूम एंड सर्फेस एरिया तो हम आज देखेंगे वॉल्यूमन तो इन सभी चीजों के बारे में हम डिसकसन करेंगे और उसके पाद अगर समय बचा तो हम क्या करेंगे सारे इंपॉर्टिटिटिव प्रॉब्लम्स जो कि पिछले सालों में अलग-अलग क्योंकिष करेंगे चलिए तो स्टार्ट करते हम अपना डिसकसन स्टार्ट करते हम अपने टॉपिक को क्यों गॉवीड से ठीक है तो फस्फ क्योंगिवाइट को लेते हैं तो क्या होता है क्यों बाहर Till देखे एक सॉलिट की टीकर है जिसमिन लेंध भी ओती है और हीज़िए ठीक है देखे ये माल लीजे आपकी एक rectangular shape है ठीक है अगर ये plane figure हो तो यसे rectangle बोलेंगे और इसी को अगर height देदें ठीक है अगर height देदेते हैं तो ये keyword बन जाती है जिसमें length भी होती है breadth भी होती है और height भी होती है ये आपकी होगे ठीक है ये length होगे breadth and height तो तीनों dimension होती है इसके पास अब देखे अगर हमें मान लीजे let length length is equal to l breadth होगे ये हमारी b and height as units height equal to h ठीक है और unit आपकी पोसरती आइदर meter लें centimeter लें ठीक है जो भी unit हो तीनों की unit हम लेते हैं तो l into b l into b आपको base area of the cuboid हो जाएगी उसको height से अगर multiply करते हैं height को हम imaging कर सकते हैं छोटे-छोटे पतले layer of rectangles एक दूसरे के उपर रखा हुआ है ठीक है सीट होते हैं पतले सीट उसको अगर आप बहुत सारे सीट को एक साथ रख देजेगा तो वह एक क्यूबवाइट का फॉर्म ले देगा आप एक रूम की बात कीजिए रूम का सेप जो होता है वह भी एक क्यूबवाइट का सेप होता है अब चलिए हम सर्फेस एडिया की बात करें यह हो गई हमारी volume तो तीनों की unit होगी अगर मीटर में है तो क्यूबिक मीटर हो जाएगा अंसर तो जो ही unit हो इसकी unit हो जाएगा cubic unit अब अब सर्फेस एरिया की अगर बात करें तो क्या होगी सर्फेस एरिया सर्फेस एरिया देखिए तीन फेस तीन आपका dimension है और इसके छे फेस होंगे टोपन ठीक है अगर आप बेस की बात कीजिए तो एक बेस है और दूसा रूप हो जाएगी ठीक है यह और बेस का एरिया हो जाएगा एल इंटु बी सिमिलरली रूप की भी एरिया जो होगी वो एल इंटु बी हो जाएगे अब किसी एक वाल को कंसिडर कर लीजे सपोर्ज लेंग से जो आपको कनिक्टेट है और हाइट से कनिक्टेट है ठीक है उस वाल की तो एल इंटु एच और अपोजिट वाल को लीजे तो उसकी भी ए अपो जी तो वाल की इंक्लूट करेंगे तो वह भी हो जाएगी बी इंटू एच तो फॉर्मुला आपके हो जाएगा ट्वाइस और लेंज इंटू ब्रेट प्लस ब्रेट इंटू हाईट प्लस लेंज इंटू हाइट ठीक है six faces हैं और छे ओ फेस का आप area निकाल दीज़े और add कर दीज़े तो इतनी square units वजाएगे ठीक है अब अगर diagonal की बात करें diagonal तो diagonal देखिए आप मान दीज़े ये point आपके अलग कर दो लेते हैं तो पता चले है और ये opposite corner ये है ठीक है तो ये longest diagonal होगी ठीक है बाकी diagonal को हम फेस diagonal बोलेंगे ये आपको body diagonal होगी A और B तो A और B की length क्या हो जाएगी under root L square plus B square plus H square units ठीक है ये हो गई cube void की बात अब हम आते हैं next shape पे next solid figure जो हम discuss करेंगे वो है एक cube cube और cuboid में बस इतना अंतर है कि cube के सारे dimension means length, breadth और height इक्वल होते हैं ठीक है तो cube is a cuboid ठीक है जिसके length is equal to breadth is equal to height सपोज उसकी age length हम बोलते है age length is equal to a let each age length of cube be a ठीक है तो अब अगर इसकी हम volume की बात करें volume तो volume of cube void क्या होता है को l into b into h तो अगर तीनों equal to a है तो a into a into a क्या हो गया a cube cubic unit ठीक है अगर a की unit meter में है तो volume की unit हो जाएगी meter cube unit अब surface area की भी बात कर लेते हैं surface area is equal to twice of lb plus bh plus lh यही होते है cube void के surface area की पामूला तो 2 into length भी हमारी a है breadth भी a है और height भी a है ठीक है क्या हो जाएगी 6a square square unit ठीक है अब surface area हो गया body diagonal की बात कर लें diagonal diagonal यहाँ हो जाएगी under root a square plus a square plus a square तो under root 3a square तो root 3a unit ठीक है आप पूरे last बने रहेगा इस lecture में तो आप हरी solid figure का जो भी problem हो easily आप solve कर पाएगे ठीक है और हम बाद में आपको last में क्या करेंगे पहले अभी हम सारी formula discuss कर लेते हैं उसके बाद कुछ important problems भी discuss करेंगे चलिए अब next figure पर आते हैं clean कर लेते हैं पहले थोड़ा space चाहिए हमें next figure हमारी क्या होगी cylinder ठीक है तो third figure हमारी होगी cylinder cylinder की save क्या होती है देखिए एक circular disk लीजे आप circuit है उसे अगर आप height दे दें ठीक है बहुत सारे circular disk को एक दूसरे के उपर रख दीजे तो उसकी जो save बनेगी वह एक cylinder होगी ठीक है देखिए यह तो यह एक छोटी से बीचमें डिस्क है ऐसे ऐसे बहुत सारे disk होंगे उससे रख दीजे सबोज इसकी disk की radius है हमारी R और height of the cylinder जो हमने फॉर्म किया वह है H ठीक है height हो गई radius दोनों फेस्टी सेम होगी R ठीक है तो late base radius is equal to R base radius हम बोलते हैं and height और length भी बोला जाता है कभी कभी क्या बोला जाएगा length of the cylinder ठीक है तो length और height is equal to H तो इसमें देखे volume क्या हो जाएगी volume is equal to base area into height base area हमारी क्या है pi R square और height से multiply कर देंगे तो pi R square ठीक है सारे इसमें radius और height की जो भी unit हो तो यह हो जाएगी हमारी cubic unit में अगर मीटर में हैं दोनों radius और height तो यह मीटर क्यूब हो जाएगी centimeter में हैं तो centimeter क्यूब हो जाएगी cubic unit चलिए अब अगर surface area की बात करें तो एक cylinder के लिए दो surface area नॉर्मली term में हम यूज में लाते हैं एक तो आकी होती है curved surface area और दूसरी होती है total surface area का मतलब है जो भी curve portion में है ठीक है मिस आप दोनों face जो circular face है उसे हटा करें आप सारे area को add कर देंगे तो वो आपको curved surface area देंगे ठीक है तो curved surface area का फॉर्मला देखे curved surface area कैसे calculate करें आपको दें कि base का जो circumference है twice pi r उसको अगर height से हम multiply कर दें तो हमें curved surface area मिल जाती है तो base circumference 2 pi r into h ठीक है और इसकी unit को जाएगी square unit curved surface area हो गया total surface area अगर calculate हम करें तो क्या होगी total surface area ठीश है total surface area में क्या करते हम आपको देखे उसमें क्या करें curved surface area प्लस ये base की area प्लस इस top portion जो है ये flat portion उसकी area इन दो दोनों को अगर add करते हैं तो हमें total surface area मिल जाएगे तो ये होती है आपको twice of pi r h प्लस pi r square आपको दोनों face area हो जाएगे तो pi r square प्लस pi r square twice of pi r square ठीख है और इसमें क्या करेंगे 2 pi r common ले सकते हैं तो h plus r ये square units में आवे हमारी ठीक है चलिए अब हमने cylinder की बात कर ले next time this space करते हैं कोन की बात को फोर्थ पोर्स ठीक है next solid shape कोन लेते हैं कोन क्या होता है आपने जाल मोनी खाई होगी ठीक है तो जाल मोनी आपको जो बना के देता है कि इस से पर रहता है वह कौन रहता है आइस क्रीम आप ठाते हो ठीक है तो आइस क्रीम कौन वाले पोर्शन में देखे फिल करके देता है आपको आइस क्रीम कौन तो यह होता है आपको कौन चलिए तो अब हमें find करनी है उसकी volume और surface ये लिया ये height हो गही base radius r और इस curved surface वाले ग्रेंट को हम भोलते है sland height इसे denote की जाती है L से ठीक है चलिए तो radius of base हमने एजूं कि हम कौन की हम बात कर रहे है है कि बेस्ट रेडियस कि इस इकवल टू आर और हाइट हमने एजूं किया है कि एच ठीक है तो sland height अगर हमें calculate करना है तो क्या करेंगे हम पाइथागोरा च्रीरम यूज़ कर सकते हैं sland height sland height हम L से ठीक करते हैं कैसे calculate करेंगे यह अगर पाइथागोरा च्रीरम अप्लाइ कर दें तो क्या हो जाएगे L equal to under root h square plus r square h square plus r square और इसकी unit होगी जो भी आपी h और r की unit होगी ठीक है volume of a cone की बात करते हैं volume of a cone तो volume of a cone क्या होता है cylinder की जो volume होती है उसकी one third volume होती है phone की volume ठीक है तो cylinder की volume हमें पता है pi r square h तो यह हो जाए 1 by 3 और pi r square h ठीक है QV unit volume हो गई अब जैसे हमने cylinder में देखा था दो type के surface area तो यहाँ भी हमारे एक curve portion है तो curve surface area अलग से calculate करेंगे और total surface area हम अलग से calculate करेंगे तो curved surface area of a cone क्या होती है curved surface area of a cone तो यह होती है आपको pi into radius of base into L L is length height ठीक है और यह हो जाएगी इसकी unit square unit पाइ आर एल ठीक है अब total surface area की भी बात कर लेते हैं तो क्या हो जाएगी base area add कर देंगे total surface area of a cone equal to count surface area बो होती है pi r plus base area कितनी हो जाएगी pi r square pi r square और इस unit हो जाएगी square units कि अधिक है चलिए यह बात हमने किया अब कून में ही हम आगे discuss करते हैं फ्रस्ट्रम होता है ठीक है फ्रस्ट्रम अब क्या होता है वो देख लेते हैं पहले उसके बाद हम उसके सारे फॉर्मूले लिख लें हैं कि अधिक है कि अधिक नेक्स्ट हमारा हो गया फिफ्ट पार्ट कि पार्ट में हैं फ्रस्ट्रम और कों फ्रस्ट्रम और कों देखें यह मान लिए आपकी कों है ठीक है यह कों होगे बेस होगे यह बेस रेडियस पता है अगर हम इसके उपर वाले पोर्शन को कट कर दें है कि इतना पोर्शन हम कट कर दें एंक यह वाला बेस क्रेंव ठा POL केट कर देते हैं तो जो वृमेंदी पोर्शन बचती है यह कि És थी है कि साइज उपर इतना ही होगा थोड़ा बढ़ा के बना रहा हो थी है तो यह से हो गो यह को 근데 कर देंट — फोगी कटिंग मतलब एक पैरलल थेस जो की बेस से पैरलल तो उससे कट करनी है ठीक है वेन अपनीस कट बाय प्लेइंग पैरलल तो दा बेस तो जो रिमेंडिंग पोर्शन बचती है उसे हम फ्रस्ट्रम ओप कोन बोलते हैं अगर वेस रेडिएस माहने 3 और अपर वाले रेडियास जो है रेडियस आप टॉप बोलते हैं यह स्मॉल और थीं इसुद्पषी माहन आल्य है कि जो बची में पोर्शन है उस पिसलेंट है और हइड अपकारे लीड है आधे चलिए तो आप इसी फार्मूला में एक करके देखते हैं कि फस्ट फार्मूला पो हो जाएगा व्यों सुर्शितर सब्सक्राइब कि आफक बार्लियूम और फ्रस्ट्राइब अ वर्श्ट्राइब क्कूल और चाहिए वल्यूम देखें डोंड व्ल्यूम कंसीटर निधा करके कर लिजेंगे थीक है तो उसकी पूली कौन की वाल्यूम निकाल द आपसे और प्लंशिया जो कौन बची है एक जो हमने कट कर लिया एक वह वाल्यूम डेजींगे तो आपको वाल्यूम ऑफ करेंद हो जाएगी इस मॉल आर वाली तो आपको यह एक फॉर्मूला हो जाएगी पाइसच ज़िये कर इंटू आर स्कॉरब फ्लस आपस्मोल आर स्कॉरब प्लस कैपिटल रार इन्टू स्मॉल आप डिराइब करके देख लिजेगा यही आई लिए आपके क्योविक यूनिट ठीक है स्लेंट हाइट इसकी क्या आपके स्लेंट हाइट तो एल इक्वल टू अंडर रूट कैपिटल आर माइनस स्मॉल आर का स्क्वाइर प्लस हेज स्क्वाइर थीक है यह दीए पौर्चन अगर अगर हम ड्रॉ करें तो यह बाली पौर्चन हो जाएगे यह जोगे है य एल हो गई यह पौर्चं क्या हो जाएगे यह आर माइनस आर कैपिटल आर माइनस pintH У 19 यूनिट अब कर्व्ड सर्फेस एरिया की बात करें और फ्रस्ट्रम कर्व्ड सर्फेस एरिया क्या हो जाई जी है इसके फॉर्मूला हो जाई जी पाई इन्टु एल आर प्लस आर स्क्वाइर यूनिट ठीक है पाई इन्टु एल एल इन्टु आर प्लस आर स्क्वाइर यूनिट ठीक है अब हम बात करते हैंación Tota सर्फेस एरिया क्या करेंगे टॉप एरिया और बेश एरिया दोनों को तोटल एरिया है पोनिटो शर्फेस एरिया इकल टू पाय इंटव और कर दो पायर स्कॉर ओंभी बेस एक्वाए प्लस एरिया प्लॉस एंटू और प्लस आर्पलस आप सफडरिया पाइब लिए में अभी है झिए समग इसस्फोरिय कीदो इसे कि अब हमने डिशक मिनि सब्रूर्प के हैं कि वरके सिलेंद्र किया है अब क्या स्फेयर और है दीज मैं अब सफेर और ए हरदिते स्फेर की बात करें तो उसके एक्जामपल आप देख सकते हैं अर्थ को अप्रॉक्सिमेटली हम लोग एज़र स्फेर करते हैं ठीक है पूरी राउंड होनी चाहिए उसे स्फेर हो फुटबॉल आप बोल सकते हैं फुटबॉल होती है आपको सफेरिकल सेट की ठीक है चलिए तो स्फेर, स्फेर अगो ड्रॉप करें तो ये ठीक है, पूरी सर्कल होनी चाहिए, रेडियस माल निके स्फेर की देवे है, रेडियस आफ स्फेर इस आफ ठीक है, रेडियस आफ स्फेर तो इसकी वॉल्यूम क्या हो जाएगे, वॉल्यूम आफ स्फेर इस इकल टू पूर बाई थ्री, पाई आर क्यूब, क्यूबिक उनिट हो जाएगे, चलिए यह वॉल्यूम होगा, इस सर्फेस इरिया की बात करें तो, सर्फेस इरिया, इसमें देखे, टोटल सर्फेस इरिया और कर्ट सर्फेस इरिया सेम ही होगी, क्योंकि यहां कोई भी फ्लैट पोर्शन आपका नहीं है, टोटल कर्व पोर्शन ही है, तो सर्फेस एडिया ऑफर स्फेर इक्वल टू 4 पाई आर स्क्वार, स्क्वार इनिट्स, ठीक है, सर्फेस एडिया हो गई, अब हम हेमिस्फेर की बात करते हैं, यह हमारी थी, सिफ्थ नमबर स्वारे, सेवंथ नमबर इस हेमिस्फेर, हेमिस्फेर देखिए, अगर एक स्फेर है, उसे हम बीच से कट कर दें, दो इक्वल हाफ में, तो जो रिजल्टिंग सेप होंगी, उसे हम बोलते हैं, हेमिस्फेर, ठीक है, एक बॉल सेप की होगा, तो इसकी रेडियस तो सेम हो जाएगी, और इससे एक हाइल वहीम मिलेगी, बट वही सेम रेडियस के बराबर हो दियए, थीट है तो अगर इसकी भी रेडियस आर है लेट रेडियस कि इस रेडियस आफ हेमिस्फे़र अप तो वॉल्यूम क्या होता है बोल्यूम आफ हेमिस्फेर देखे, फूरी स्फेर की वॉल्यूम क्या होती है 4 by 3 pi rq तो अगर हमने 2 portion में divide किया है तो हेमिस्फेर की वॉल्यूम उसकी half होताएगे जितनी स्फेर की होती है is equal to 2 by 3 pi rq ठीक है square unit, sorry, cubic unit अब surface area थी बात करें तो यहां फिर से देखे एक flat portion है आपको जहां से जिस parallel shape में हमने यह cut किया ठीक है, यह आपको flat होगी और इसकी area हो जाएगी pi rq तो curved surface area है क्या हो जाएगी total आपको surface area of a square divided by 2 कर देंगे तो वो हमें मिल जाई curved surface area curved surface area of a hemisphere equal to 6, 4 pi r square है तो यह 2 pi r square ठीक है, twice of pi r square यह square units में ठीक, total area की बात करें total surface area ठीक, total surface area देखें भी आपको यह flat portion की area एड़ कर देंगे, जो circular है तो 2 pi r square प्लस pi r square तो यह हो जाएगा हमें 3 pi r square square unit ठीक है, तो यह हमने discuss किया sphere और hemisphere चलिए, थोड़ा साहा हम discussion कर लेते हैं पीरामिट के उपा ठीक है, इसे clean करते space बना लेते हैं पहले पीरामिट पीरामिट की बात करें तो पीरामिट में क्या होता है तो पीरामिट अगर बात करें पीरामिट में आपको बेस जो होगी एक ट्रेंगलर पेस बनती है ठीक है, यह देखेंगे यह अगर एक ट्रेंगल है ऐसी पेस बनेगी त्रीन फेस के साथ को यह हो ठीक है O, A, B, C ठीक है, A, B, C एक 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 ट्रेंगल है और उसके सारे फेस जो हंडेगे यह फेस आपको एक होगी ठीक है, दूसरी फेस हम जिस साइट से देख रहा है वह होगी O, A, C को जोइन करती हुए ठीक है, O, A, C ट्रेंगल एक फेस हो जाएगी और तीसरी फेस हो जाएगी O, B, C यह वारी फेस O, B, C और एक तो बेस होगी हमारी A, B, C बेस होगी ट्रेंगलर फेस Similarly, आपका क्या होता है एक स्क्वाइर वो बेस के जगर बेस में हमारा यहाँ ट्रेंगल है तो स्क्वाइर के ऊपर भी हम फॉर्म कर सकते हैं बट पीरामिट में क्या होता है सारे फेस जो होते हैं बेस को छोड़कर सारे ट्रेंगलर फेस होंगे भी है और वो एक उपर पाइट से जोईन होती है थीक है अब इसकी अगर हम वॉल्यूम की बात करें पीरामिट की तो वॉल्यूम अपका पिरामिट हम क्याउकूलेट कर सकते हैं वॉल्यूम इक्वल टू वण बाइट्री इन्टू बेस एरिया बेस की एरिया हम कैलकुलेट कर सकते हैं जैसा भी आपका यह होगा से अगर स्क्वाइर है तो स्क्वाइर का एरिया कैलकुलेट करने हैं तो बेस एरिया इन्टू हाइट ठीक है यह volume हो वे और surface area की बात करें whole surface area की बात करते है whole surface area whole surface area जो होती है आपको area of base तो जिस भी shape का आपका हो area of base प्लस area of each of the lateral faces ठीक है सारे जो triangular faces होंगे वो सारे face के area area of each of the lateral faces अब देखिए यूनिट्स का हमेशा ध्यान रखिए गए हां जब भी problem solve कीजेगा जैसे मान दीजिए अगर यूनिट लीटर में दीविए ठीक है नोट आप कर सकते हैं सब्सक्राइब वन लीटर दीवे आपको volume of a liquid वन लीटर तो वन लीटर को अगर हम सेंटी मीटर में करते हैं तो यह होती है वन थाउजन सेंटी मीटर क्योब ठीक है और वन मीटर क्योब की अगर बात करें और यह लीटर में करें तो थाउजन लीटर हो जाती है थाउजन लीटर ठीक है अगर वन मिली लीटर की बात कर लें ठीक है वन मिली लीटर की बात करें तो कितना होगा 1 liter equal to 1000 cm q ठीक है चलिए 1 cm q की अगर बात करते हैं और इसे क्या करेंगे हैं मीटर में convert कर देंगे तो 1 cm q आपको 0.01 into to the power 3 हो जाएगी और इतने meter q तो 10 to the power minus 6 meter q ठीक है 10 to the power minus 6 meter q हो जाती है और 1 meter q is equal to 1000 liter तो 10 to the power minus 3 liter हो जाएगी तो 1 cm q is equal to 1 milliliter ठीक है 1 cm q is equal to 1 milliliter तो जब भी आप area related problem volume related problem यूनिट का ध्यान रखिएगा ठीक है सारे यूनिट सेम एसा यूनिट होगी तो एसाई में देजिएगा cds यूनिट होगी seat of paper है ठीक है उसकी length और width दीवे है और क्या बोला जा रहा है उस paper से चारो corner से एक square से cut किया जाता है और square की एक जो cut होगी वो 2 cm की है ठीक है तो जो remaining portion बती की उसे hold किया जा रहा है और एक tray का shape दिया जा रहा है उसे तो हम एक volume of the tray find करने है ठीक है देखें यह सपोज आपको यह paper हो गई ठीक है तो dimension ठीक से लिजेगा 8 इस्टू यह सपोज 8 है और यह 10 है तो क्या कर रहा है इधर से cut cut ले रहा है इधर cut cut ले रहा है यह 4 portion cut हो जा रही है और इसे जब fold करेंगे तो क्या होगा देखें तो remaining base होगी वो यह बचेगी यह आपको बच जाएगी as a base बाकि fold होके वो आपको height provide करेगे ठीक है यह base of the tray हो जाएगी यह वाली shaded portion जो है base of the tray हो जाएगी और उसकी length कितनी बचेगी अगर हम length की बात करें तो 10 minus 2 into 2 यह 2 है और यह 2 है ठीक है तो 2 यह वाली गई और 2 इधर से गई तो 10 minus 2 into 2 equal to 10 minus 4 is equal to 6 सिमिदर भी अगर width की बात करें तो width तो यह हुए width कितनी बचेगी 8 minus इसमे भी 2 into 2 आपको minus हो जाएगे तो 8 minus 4 is equal to 4 width हो हो जाएगी और उसकी length 6 हो जाएगे ठीक है चलिए तो find करें volume देखें length of the tray length of tray is equal to 10 cm minus 2 into 2 यह हो जाएगी आपको cm में हो गी तो 6 cm सिमिधर ली ब्च भी अफ़ गएगे ब्रे आपको जाएगे तो इसमेड इसमेली ब्चेगी आपको में जाएगे तो इसमेली भी आपकाशा हो जाएगे पर आपको 2 cm ही height मिलेगा उसे equal to 2 cm ठीक है अब volume हम calculate कर सकते हैं ये एक cuboid portion हो गया ठीक है, cuboid shape में आ जाएगा तो volume of tray is equal to length into breadth into height, ठीक है length हमारी 6 breadth हो गई 4 और height हो गई 2 और सारे cm में हैं तो answer हमारा आएगा cm कितनी हो गई 48 cm cube जो है, हमारी volume of the tray हो जाएगी ठीक है चलिए clean करते हैं, उसके बाद next problem discuss करेंगे आप लोग ये problem note down की है ये वाली problem देखे आगार्वी के क्राम में 2003 में आई है, question क्या होगा जा रहा है, एक देखे cube है, उसकी age length दीवी है ठीक है, और उसे क्या करना है एक rectangular vessel of water है उसमें immerse किया जा रहा है ठीक है, उसमें टाल दिया गया अगर cube जो है छोटी वाली तो आपका rectangular vessel जो है उसकी dimension दीवी है 20 cm into 15 cm ठीक है, height के बारे में कुछ बताया होगा नहीं है तो हमें चाहिए भी नहीं हमें क्या find करनी है rise in the water layer तो देखे, अगर हम डुबोते हैं वो cube को तो क्या होगा, वो आपका shape जाके water में लेगा कुछ space occupy करेगा और उसके चंदे आपको water level rise जाए, ठीक है तो कैसे करेंगे ये calculate कितनी water level rise होगी और उस water में अगर हम पूरे tank की बात करें तो उसमें volume कितनी बढ़ जाएगी कितनी volume क्यों की होगी उतनी volume बढ़ जाएगी ठीक है, तो increase in volume हम calculate कर सकते हैं increase in volume increase in volume is equal to volume of the cube volume of the cube क्या होती है cube की volume age length to the power 3 ठीक है तो 15 अगर है तो 15 cm की whole cube बग कैल्कुलेट कर लेंगे तो ये हमें कितना मिलेगी चलिए अभी एच्छी unit में रहने देता है 15 into 15 into 15 cm की 15 into 15 into 15 cm की ठीक है multiply करने की जरूद नहीं क्योंकि आपको height find करने है rise in water तो बहुत सारे term cancel हो जाएगा तो अब rise of water calculate करते है क्या हो जाएग वॉल्यूम जो राइज इंक्रीज हो रही है वॉल्यूम इंक्रीज divided by जो आपको container की base area है ठीक है base area base जो है rectangular है तो rectangle की area base area ठीक है इंक्रीज इंड वॉल्यूम है हमारी 15 x 15 x 15 cm3 divided by base area हमारी है 20 cm x 15 cm तो इतना cm2 अब देगे 15 cancel हो गया इसलिए multiply नहीं करना साम है 5453 तो 45 by 4 is equal to 11.25 cm तो यही हमारा answer होगी है इतनी ही level rise होगी tank की ठीक है चलिए clean कर लेते हैं के बाद next problem हम लोग बिस्कस करेंगे यह problem no down कीज़े आप लोग देखे क्या बोला जा रहा है इस problem में रेडियाई और पेतेस्टी है दो सिलिंडर है जिसके radius की ratio दी हुए है ठीक है 3 is to 5 और height की ratio दी हुए है 2 is to 3 तो हमें क्या turn करनी है ratio of their curved surface area तो curved surface area क्या होता है अगर curved surface area of cylinder की बात करेंगे तो बेस का जो circumference होगा 2 pi r into height ठीक है तो 2 pi r h जो है उसकी हो जाएगी curved surface area तो हमें इस दूनों cylinder के curved surface area की ratio find पर नहीं है तो हमें ग्यूम कर लेते हैं लेत रेडियाई of cylinders बी 3x and 5x ठीक है 5x respectively और height जो है उनकी height of cylinders बी कितनी ratio है 2 is to 3 तो 2 h and 3 h respectively अब देखे हमें यह पता चल गया है ratio और height तो रेडियाई और height तो रेडियाई और height तो रेडियो हमें फाइंड नहीं है curve surface area की therefore ratio of their curved surface area curved surface area short form में ही लिख रहा है तो क्या हो जाई? twice by into first cylinder की बात करें तो 3x into 2h ठीक है अब second cylinder की बात करें तो 2 pi into radius कितनी है 5x into height is 3h ये देखें cancel हो जाएगी x cancel होगी h cancel होगी ठीक है 3 cancel होगी तो बज गई 2 by 5 2 by 5 और ratio कितनी हो जाएगी 2 ratio 5 यह हमारा answer हो गया ठीक है चलिए clean कर लेते हैं उसके बाद next problem discuss करेंगे ये problem no time कीजिए आप लोग देखें क्या गोला जा रहा है problem है एक conical tank है ठीक है इसमें 5 लोगों को accommodate होना है ठीक है उसमें 5 लोग अज़र रहेंगे और हरी लोग को कितना space चाहिए floor area जो चाहिए उनको 16 cm square ठीक है और breathe करने के लिए air चाहिए तो total volume जो required होगी वो 100 cubic meter per person ठीक है per person आपको volume दीविये कितनी requirement है और base area दीविये तो हमें find करनी है height of the patent क्यासे करेंगे चलिए देखिए हम एग्यूम कर लेते हैं radius और height of the conical tilt लेक रेडियस लेक बेस रेडियस और trend बी आप and height vertical height जो होगी उसकी height b h ठीक है अब देखिए जितनी surface area पाँच लोग को मिला कर चाहिए उतनी की base area होनी चाहिए then area of base क्यों होगी area of base is equal to 5 person है और per person आपको चाहिए 16 cm square ठीक है तो 5 into 16 और हमारा क्या है base area कितनी होगी curve जो base होगी वो एक circular होगी तो pi r square equal to 80 ठीक है तो यहां से हम r square calculate कर सकते हैं 80 divided by pi ठीक है यह चलिए हम equation number one assume कर लेते हैं दूसरी आपको क्या चाहिए volume चाहिए ठीक है तो जो 5 लोग है उनकी volume air requirement की volume से बहुत ही कम होगी इसलिए उनकी volume नहीं दीए होगी है ठीक है क्योंकि लोग जो है वो भी कुछ volume occupy करेंगी तो बट सिर्थ एर की volume दीए है 100 cubic meter per person तो volume of 10 जो हो जाएगी volume of 10 is equal to 5 person है और per person हमें चाहिए 100 meter क्योंकि 100 meter क्योंकि चलिए तो अब क्या करेंगे तो इसमें देखिए यहां क्या हो जाएगी हमारी 5 इन्टू 100 जो है और volume of a कूर क्या होता है 1 by 3 इन्टू πाई r square इन्टू h equal to हो गई हमें 500 अच्छा यहां थोड़ा का देखिए question में क्या mistake है यह 16 cm square means देखि 4 cm का whole square होगा तो यह space बहुत ही कम होती है एक परसन को एकुमोड़िट करने के लिए तो यह यहां misprint है यह आपको meter square होगी ठीक है 16 meter square है आपको यह space जो required है area base area requirement is 16 meter square per person ठीक है चलिए तो यहां क्या करेंगा r square की value substitute कर जेते हैं using 1 तो 1 by 3 into pi into r square कितनी है 80 by pi into h ठीक है is equal to 500 pi cancel होगी तो h की value हम calculate कर सकते है h equal to कितनी होगी देखिए 00 cancel होगे h is equal to 50 into 3 by 8 2 से cancel होगा 4 25 तो h की value हमें मिल गई 75 by 4 और इसे लिख सकते है 18 3 by 4 ठीक है यह meter में है और radius calculate करने की जरूत नहीं है यह सिर्व वर्टिकल हाइट करने है ठीक है hence height of the 10th is equal to 18 3 by 4 meter यही answer हो गया हमारा चलिए इसे clean कर लेते हैं उसके पर नेक्स प्रॉब्लम बिस्कस करेंगे यह प्रॉब्लम नोट डाउन कीजिए आप लोग यह प्रॉब्लम दे कि आपको आराभी के जांग 2003 में आई हुई है क्या वो ला जा रहा है प्रॉब्लम में how many spherical bullets ठीक है तो क्या है कि एक cylindrical safe है lead की है 28 cm high है और base radius उसकी dv6 cm तो उससे कितने spherical bullet बन सकते हैं और उसकी bullet की diameter दी विए 1.5 cm ठीक है तो कैसे calculate करेंगे देखे इस type के problem में क्या करते हैं कभी थी जो volume होता है वो equate कर देते हैं ठीक है volume अगर safe change हो रहा है उस case में volume हम से equate करेंगे और हमें answer मिल जाएगा तो सारे spherical bullet की volume एड़ कर देंगे और वो किसके बराबर होगी volume of the cylinder के बराबर ठीक है तो देखें यहां को कैसे करते हैं volume of cylinder जो है volume of cylinder रेडियस दीवी है 6 cm तो पाई इंटो आर स्क्वाइर इंटो एच तो 6 cm इंटो 6 cm और हाइड ती में 28 cm तो वोल्यूम हो जाएगे सेंटिमीटर क्यूब में चलिए यह हमारा होगी है 36 इंटो 28 पाई शेंटिमीटर क्योग ठीक है multiply हम नहीं करते हैं क्योंगी cancel होगा आपको चलिए next क्या है volume of each bullet कितनी हो जाएगे volume of each bullet equal to volume of square होगी और volume of square होगी है 4 by 3 pi r cube pi इंटो radius of bullet है कितना diameter दीवे 1.5 तो radius इसकी हाफ हो जाएगे तो 1.5 by 2 into 1.5 by 2 into 1.5 by 2 into 1.5 by 2 और यह आपको किसे बरागर होगी 9 by by 16 cm क्योंगी है multiply करके देखिए अब क्या करना है यह volumatic है हमें number of bullets find करने है तो number of bullets the number of bullets into volume of each bullet is equal to volume of cylinder therefore number of bullets equal to volume of cylinder of cylinder divided by volume of each bullet अब वॉल्वूम आफ इच पुलेट ठीक है अब अल्वेड हम calculate कर चुक है volume of cylinder 36 into 28 pi unit दोनों की सेम है तो number की तो unit less रहेगी number और इच बुलेट की वॉल्वूम 95 by 16 ठीक है 5 तो cancel हो जाएगी देखिए चलिए क्या हो जाएगी number 36 into 28 into 16 by 9 ठीक है 9 into 4 कितना हो गया है 28 into 16 into 4 is equal to हमारी आंसर जो है होगी 1792 पुलेट इतने टोटल पुलेट शंक और मों कर सकते हैं ठीक है चलिए clean करके next problem discuss कर लेते हैं यह problem no down की से आप लोग यह वाली problem देखिए management इंटर्ट से जाम 2007 में आई हुई है क्या कुछिन बोल रहा है एक cylindrical container है ठीक है उसके इसमें ice cream फिल है और उसके dimension दी भी है पून के फॉर्म में distribute किया जा रहा है जिसके ऊपर एक hemispherical top की है तो यह जो होगी conical portion उसकी base radius दे हुए है four times sorry height जो दिये हुए conical portion की four times the radius of base तो हमें find करने है radius of ice cream फोन कितनी हो ठीक है कैसे करेंगे रीचे यह मांग दिए आपकी कोन है ठीक है inverted cone होगी ठीक है और एक इसकी है hemispherical portion उपर में top है यह इसकी base हो गई height दी हुए है four times radius four times radius ठीक है अब four times radius दी हुए है और base radius r तो यह ही hemispherical portion है उसकी भी radius जो है r ही होगी ठीक है अब देखें दस बच्चों को distribute की जा रही है यह हमें पता है equal cone है तो क्या होगा total volume of the ice cream container वो किसके बराबर होगी दस बच्चों को दिया जा रहा है तो 10 into volume of each cone ठीक है इससे हमें पता चलिए जाए रही रेडियस क्या होगा volume equal करना है तो volume of container find कर लेते हैं पहले हम volume of ice cream in cylindrical container in cylindrical container यह होगी आपको पाई into radius है इसकी 6 तो 6 की square into 15 और सभी यह unit centimeter में है तो यह centimeter क्यों हो जाएगा है ठीक है multiply करेंगे तो high 45 cm3 यह total volume हमें मिल गए height of cone चलिए एजुम कर लेते हैं let radius of cone बी आप सेंटिमेटर हाइट हो जाएगे 4 ताइंस अफ रेडियस height of cone is equal to 4 आप सेंटिमेटर ठीक है volume of cone क्या होती है 1 by 3 pi r square h ठीक है तो हम ही क्या करनी है volume को equate करनी है therefore volume of 10 cones with hemispherical top ठीक है hemispherical top को भी include करना है with hemispherical top equal to किसके पराबर होगी volume of ice cream in cylinder ठीक है volume of ice cream in cylinder ठीक है अब देखें क्या होजाएगी total volume 10 times इसकी volume आपको हो जाएगी 1 by 3 pi r square into height is 4 r ठीक है यह तो conical portion की volume और hemispherical volume क्या होजाएगी 2 by 3 pi r cube hemisphere की radius और o base radius of cone same होगी 2 by 3 pi r cube और यह आपको total हो जाएगी 540 pi ठीक है अब हमें क्या इन से radius find हो जाएगी pi pi cancel होगे चलिए यह 1 by 3 means 4 by 3 pi r cube 4 by 3 r cube plus 2 by 3 r cube तो 6 by 3 r cube और into 10 ठीक है तो 6 by 3 यह 20 r cube हो जाएगी 10 into 4 6 by 3 r cube equal to 540 और यहां से हम r cube कितना मिल जाएगे यह 3 into 2 तो 20 हो जाएगे तो r cube equal to 27 देरफोर r equal to 3 हमें radius of the ice cream cone find करने थी हेंस radius of cone is equal to 3 cm यह हमारा answer हो गया ओके फ्रेंश तो इस लेक्चर में हमने डिसकस किया अब volume and surface area और solid figures के बारे में ठीक है और कुछ important problems ही हमने डिसकस किये जो की अलग-अलग competitive गाम में पूछे जा चुके हैं पूरी लेक्चर में कई भी कोई doubt हो या इस topic से related कोई कोई भी डाउट हो तो आप हमारे comment box में आकर जरूर बताएं हम आपके doubt को clarify करने की कोसिस करेंगे आपको अगर हमारा lecture पसंद आया तो like button प्रेश कर दें और यदि आप हमारे चैनल पर first time विजिट किये हो तो आप subscribe करें हमारे चैनल को और bell icon प्रेश करें ताकि लिए आने वाले वीडियो के notification आप तक मुझती है ओके फ्रेंट थैंक्यूंग करेंगो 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 झाल झाल